आज का हमारा टॉपिक है कोहबर। पहले इस विषय को समझना है। सामने एक चित्र दिखाया गया है। यह तो एक उदाहरण दिखाया गया है, लेकिन कोहबर हर व्यक्ति के घर में दीवार पर एक चित्र बनाया जाता है गैरू से, चाहे वो दिवाली हो, कोई उत्सव हो, जन्म हो या विवाह हो, पारंपरिक रूप से बनाया जाता है। पीढ़ी दर पीढ़ी ये चलता रहता है, उसे कोहबर कहते हैं। ये जो पारंपरिक चित्र हैं जो दीवार पर बनाए जाते हैं, उसी को एक नाम दिया गया है कोहबर। समझ में आया? आगे हम इसके विस्तार के बारे में पढ़ेंगे। कोहबर भारत के झारखंड की लोक कला है। हर व्यक्ति, हर परिवार के घर एक कला है जो उत्सवों में या जन्म में या विवाह के समय बनाई जाती है। लोक कला को सिर्फ झारखंड की नहीं है, हर व्यक्ति के घर में, चाहे वो किसी भी प्रदेश का हो, कोहबर का प्रयोग होता है। वो जो चित्र बनाए जाते हैं गेरू से दीवार पर, उनको कोहबर कहा है। समझना है इस बात को। यहाँ तो सिर्फ उदाहरण दिया गया है, एक चित्र दिया गया है और स्थान का नाम भी दिया गया है, लेकिन हर घर में पारंपरिक रूप से प्राचीन काल से हमारे घर में भी है तो, और सभी लोगों के घर में भी होता होगा। तो समझना है इस बात को। कोहबर जो पारंपरिक रूप से चित्र बनाए जाते हैं उत्सवों में या किसी त्योहार पर, उस लोक कला को जो परिवार की स्त्रियाँ बनाती हैं, घर की महिलाएँ बनाती हैं, ये उस कला के बारे में बताया गया है। कोहबर चित्रों में प्राकृतिक रंगों का प्रयोग होता है, जैसे गैरू का प्रयोग होता है, गैरू प्राकृतिक होता है, सिंदूर से अलंकार किया जाता है, मेहंदी, काजल, काली काजल जो दिए से बनाते हैं, दिए की लोग के ऊपर कप का तस्तरी रख के प्राकृतिक रंगों का प्रयोग होता है। ये पारंपरिक पारंपरिक समय से ये पारंपरिक कला है और रंगों का प्रयोग भी जो पारंपरिक रूप से चला आ रहा है वही है। अभी तक बाहर से, बाज़ार से लाके रासायनिक रूप से जो कलर वगैरह है उनसे नहीं होता, अभी भी पारंपरिक रूप से। जैसे लाल, काला, पीला, सफ़ेद रंग, पीले रंग के लिए हल्दी का प्रयोग किया जाता है, सफ़ेद गैरू आता है, लाल गैरू भी आता है आदि। पेड़ की छाल पत्तों से बनाए जाते हैं। ये झारखंड की विशेषता के बारे में बताया जाता है। सफ़ेद रंग के लिए दूधी मिट्टी, जिसे लाल गेरू और सफ़ेद गेरू कहते हैं, दूधी मिट्टी सफ़ेद गेरू होता है, जैसे लाल गेरू लाल रंग का होता है, वैसे ही सफ़ेद गेरू होता है, उसको बोलते हैं। दूधी मिट्टी का प्रयोग किया जाता है। काला रंग तेल के दिए की लो के ऊपर तस्तरी रखकर बनाया जाता है, जैसा कि मैंने बताया आपको। ब्रश के लिए भी प्राकृतिक ब्रश ही प्रयोग होती है, जैसे लकड़ी की दातुन से चित्र बनाए जाते हैं। लकड़ी की दातुन होती है, उसको आगे से कूट के उसके जो रेशे हैं, उनसे रंग किया जाता है। मिट्टी के घरों की अंदरूनी दीवार को सफ़ेद और काले रंग से बेल बूटे, पत्तों, मोर का चित्र बनाकर सजाया जाता है। विवाह के समय घर के किसी एक कमरे में पूर्वी दीवार पर कोहबर चित्रकारी की जाती है। वर एवं वधू पक्ष दोनों के घर में विवाह की विविध रस्म, रस्मों में से एक कोहबर पूजन का भी होता है, जिसमें दीवार पर बने इस कोहबर का पूजन किया जाता है। कोहबर की पूजा के समय विशेष गीत भी गाए जाते हैं, जिन्हें कोहबर गीत कहते हैं। कोहबर चित्र हर व्यक्ति के, हर परिवार के अलग अलग है अलग अलग तरह से बनाए जाते हैं। ध्यान रखना इस बात का। कोहबर शादी वाले घर में, देवता घर में, देवता के आसपास बनाया जाता है। रंग बिरंगे रंगों से दीवार पर चित्रकारी की जाती है। रंग बिरंगे फूल, पत्ते, मोर, दूल्हा व दुल्हन की आकृतियाँ बनाई जाती हैं। झारखंड के अनेक जिलों में कोहबर की समृद्ध परंपरा है। कोहबर शब्द दो शब्दों कोह जमा वर से बना है। कोह यानी गुफा और बर यानी दूल्हा। अतः कोहबर का अर्थ है दूल्हे का कमरा। कोहबर आज भी इसी नाम से प्रचलित है और आज भी कोहबर बिहार, मधुबनी आदि स्थानों पर भव्य रूप में बनाया जाता है। यह चित्र बहुत ही कलात्मक और इतना स्पष्ट होता है कि आसानी से समझा जा सकता है। आप और स्थान भी इसमें ऐड कर सकते हो, जैसे हरियाणा और मतलब सभी जगह है ये कला। तो ये तो सिर्फ उदाहरण दिया गया है आपको। कोहबर के चित्रों का विषय विवाह, जन्मोत्सव, जादू टोना आदि। इन विषयों को दिखाने के लिए प्रतीकात्मक आकृतियों का प्रयोग किया जाता है, जैसे पशु पक्षियों, बांस, हाथी, कछुआ, मछली, मोर, सांप, कमल या अन्य फूल आदि। इनके अलावा शिव की आकृति और मानव आकृतियों का भी प्रयोग किया जाता है। विधि। कोहबर चित्र बनाने की दो शैलियाँ हैं। पहले दीवार पर लेप किया जाता है। लेप सूख जाने के बाद उसके ऊपर सफ़ेद रंग से लेप किया जाता है। जब दीवार गीली होती है तभी बांस या प्लास्टिक के कंघे से आकृतियाँ बनाई जाती हैं, जिससे ऊपर की सफ़ेद मिट्टी हट जाती है।
कहीं कहीं कंघी के स्थान पर उंगलियों का प्रयोग भी किया जाता है। दूसरी विधि में दीवार पर लेप करने के बाद दातून से आकृतियाँ बनाई जाती है। आकृतियों में सफ़ेद, लाल गेरू, पीला, हरा आदि रंग का प्रयोग किया जाता है। गाँव में कोहबर चित्रांकन सदियों से होता आ रहा है। यह पारंपरिक कला है जो परंपरा से चलती आ रही है। आज का टॉपिक यहीं समाप्त होता है।